तो सर कैसी लगी आपको सूर्मा नाम की तरह एकदम सूर्मा फिल्म है मैं चाहूँगा कि जो लोग ये देख रहे हैं उसका रीजन में बता रहा हूं कि फिल्म है जैसे हम सब की लाइफ में कोई ने कोई श्ट्रगल होता है तो वो श्ट्रगल से किस तरह से आप उपर आ सकत है वो इस फिल्म में दिखाएगा है मैं लगता है लोगों को फिल्म रदू देख रहे हैं कलाकारों के अगर मैं आक्टिंग की बात करो तो किस तरीके का काम किया है सब में में संदीब सिंग जो बने दिलजीत दोसान चुनों ने उस रोल को पूरी तरह से विजयराज की जो एक अलग तरह की कह सकते हैं अनुखा बने उनकी आक्टिंग में और विजयराज इस तरह के रोल के रहे जाने जाते हूं मश्रूर है मैं लोगों को बहुत अच्छी फिल्म है और एक अरसे के बाद ऐसे फिल्म देखना को मिली और पुरे परिवार किसा तो कोई फिल्म देखने अंगत बेदी ने भी बहुत अच्छा काम किया है बहुत अच्छा रोल है उनका कि किस तरह एक संदीप सिंग जब लाइट में मायूस हो जाते तो किस तरह उनके भाई ने उनकी help किये उसे वो बहुत अच्छे तरीके से दखाते हैं लगता उन्होंने बहुत अच्छे घाम किया है अच्छे सर क्या आप इस फिल्म को औरों को रिकमेंड करेंगे आउट और फाइफ कितने स्टार्स मैं इस फिल्म को साड़ेत दिन स्टार्ट हूँगा और लोगों से अपील भी करूँगा कि लोग बजाकर के इस फिल्म जड़ू टेके से दिखाने की कोईशिश की लेकिन वह बहुत खुप्तूरत बन पड़ा है क्या दिल्जीत ने दिल जीता बिल्कुल बिल्कुल एपसलूटली 100% ऐसा लगता है जैसे कि यह जो कैरेक्टर है कि दिल्जीत से जादा अच्छा कोई नहीं निभा पाता जी साथ ही अंगत बहुत अच्छा किया जी सबसे बड़ी अब बात यह थी कि पाकिस्तानी प्लेयर के रूप में जो विक्रम जी है उनके जो बड़े भाई है सदीब सिंग के वो एक छोटे से रोल में उनको लिया और उनोंने पूरी फिल्म में जो होकी को डिजाइन किया है जी फिल्म को ब ओवराल एडिटिंग अच्छी थी, सौंग अच्छे थे, एक गाना थोड़ा था खटकरा था जो इस फिल्म को औरों को रिकमेंड करेंगी बिल्कुल हमें ये रिकमेंड करूंगी और बल्कि ये बोलूंगी कि भारत में तिर्फ क्रिकेट नहीं है, होकी भी है और तचिन तिंदुलकर या गावसकरी नहीं, संदीप दिंग भी है तक तक बहुत जोष रहता है तक तक तो बहुत जोश रहता है यसे फिल्में देखने को रहता है जो तक तापसी पंदू को ऐसी फिल्मे कर चुकी है पहले भी लेकिन दल्जित के लिए फस्त था ता, इसे वह उसने भी और खास़त पर पर सरदार जी थे ना, तो जो जो सरदार जी दोनों थे तो अच्छा हो गया और पिच्छर पर अच्छा इंपक्ट पोइड गया आउट और फाइफ किने स्टार्स देंगे पूर त्री एंडे हाग क्या आप इस फिल्म को और वो को रिकमेंड करेंगे जी अफ्कूर्स पर जो मोटे हैं अनला का तर विल्किल करेंगे रख सकतानि माइंड तेयलो रख से सर्णिप्रल भी पंपनी फिल्म आपको और अच्री बिल्धे था लगी मेंडेशफ टापशु काक्षै आपकूर्स पात्स पींड़ो्ग्डिली आ पैक्टि ब Aujourdड्यी thousand पब्रॉंडब सांच evet Кईसमज फिल्में विल्मेंडबस प्रन इस पुछी संग स्टाफ थोड़ा से स्नो लगा पर फिर क्याच अप कर दिए फिर स्टोरी बहुत इंट्रेस्टिंग लगे यह बताएं दिलजीत दूसरंज की जो आक्टिंग है वो कैसे लगी आपको बेसिकली दिल जीत ने रॉंटे कंडे कर दिया है है अपका दिल जित लिया ओक़ी अलग अलग बायोपीक्स आई है हैं उनके मुकाबले यह बायोपिक कैसी किसी से compare ने करना चाहूँगी, वो हर बाईयोपक अलग होती है, हर किसी की inspiring story होती, यह भी inspiring story है, जरूर लोगों को motivate जरूर करेगी, इस struggle से अपने कैसे deepni भो सिखाएगा आपने का inspiring film है, आप कुछ inspired लग रहे हैं, कुछ बताना चाहेंगी, कुछ शेयर करना चाहेंगी, क्या आपने masses लिया film से? की problems तो आएंगी, पर आगे बढ़ते जाना है, और अगर stop कर गए तो stop है, full stop है, बट कॉमा से आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि होकी पर बेज़ ये फिल्म है, ये बता ही, होकी का जो सिनारियो था, फिल्म के अंदर वो कैसा था, टिकनालिटीज पर कितना ध्यान दिया गया, ओन दफिल्ड जो चीजे है, ड्रामा है, वो कैसी थी? See, technically, I don't know how to play hockey, but as an audience, I was very interested in that scene, so I was thinking about hooting करने का इंदिया के लिए. मतलब, एक तऱ से hockey का मैच देख लिए आपने, ये बताए कि कितने श्रादेंगे पार्श में से फिल्म को? 3.5, 3.5, इतनी गंजूसी कियो? चीजे पेटर हो सकती थी, और मोटिवेशन तो था, 3.5. कुछ रिकेमेंडेशन पैंस के लिए और ओडिन्स के लिए? आप फिम देखे, आप मोटिवेट भी होंगे, और दिजीत आपका दिजीत देगा. Okay, thank you so much. Thank you.